नमस्कार दोस्तों मैं सुरिस्कमर और आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल परफेक्ट मेथ कलम में चुकि यह फर्ष्ट कलास होने वाला है सातियों अगर आप जेनरल कमिटिशन के तैयारी कर रहे हैं तो आपने कभी न कभी देखा होगा कि उसमें भाजक से समंदित भी कुछ कोश्चन आते हैं तो बिना देरी किये हम भाजक से ही स्टार्ट करते हैं कलास को जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि इस कलास में भाजक से समंदित प्रश्ण करवाए जाएंगे तो इसमें सबसे पहले बात आती है भाजक की, तो भाजक क्या होता ये पहले समझे आप, जिसे किसी संख्या में भाग देते हैं और वह संख्या पूर्णता कट जाता है, वही भाजक कहलाता है, जैसे हम उधारन को लेके समझते हैं, बारा का भाजक, बारा का भाजक कुन- ठैक्षे बारा चैसरी गजल्पहालोमं धोगा तो यानि एक से भागदे रहें तो इससे भी पूर्णता कटेगा दो से भी पूर्णता कटेगा तीन से भी कटेगा चार से भी कटेगा च्छे से 12 से भी कटेगा ठैक एब मतले द्यश्र पांच फट्ट आजिए हो dif Х्ण सेस कितना दो अब देखिए पूंट में आ जाएगा दसमलब में आ जाएगा आएगा तो सबसे पहले यहां तक ही करेंगे अगर यहां तक में पूंट तक कट गया तब यह होगा अगर नहीं कटा तो नहीं होगा अता यह पाज जो होगा नहीं होगा भाजक अब भाजक तो सम गुनन खंड जैसा कि उधारण हम लेते हैं चार सो बीस का अब आज गुनन कट कितना होगा क्या क्या होगा देखिए चार सो बीस है दो से भाग देंगे दो एकम दो सोरी सोरी दो दुनी चार दो एकम दो जिरो का जिरो दो से भाग देंगे दो एकम दो देखिए दस आतो यानि जिरो उत्रेगा दो पंचा दस दो से लाएगा नहीं लाएगा अब तीन से लाएगा कि नहीं लाएगा ये वाद ध्यान रखेगा तीन से कटने के नियम अगर अंको का योग तीन से कट रहा है तो वह पूरी संख्या यानि पूरी संख्या कटेगा तिन तिया नौ एक हांसिल तिन पच्छा पंदर अब देखिए पांस तेन आठ तिन से कट रहा है नहीं पांस तो कटेगा पांस तो पैटेस आता इसका जो है अभाज गुननखंड कितना हो गया देखिए दो दो यानि दो गो है तो टू का स्क् है और आगे हम प्रश्न करवाने वाले हैं कि किस किस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो बने रहे हैं वीडियो में और इस वीडियो को लाश्टक देखिए देखिए दोस्तों इसको समझने के लिए सबसे पहले हम कोई छोटा उदारण नहीं लेते हैं भाजक तो जैसा कि भाजको की संख्या कितनी होगे कितनी होगे यह आपका कुशन दिया गया है तो 12 का सबसे पहले देखिए किन-किन से कट रहा है तो इसका कॉंसेप्ट क्या होता है कॉंसेप्ट से समझ यह 12 चुकि हम पहले बता चुके हैं जिस से जिस कटेगा एक से कटेगा दो से कटेगा 3 से कटेगा 4 से कटेगा 5 से नहीं कटेगा 6 से कटेगा और 12 से अता इसका भाज़क कितना हो गया भाज़क को की संख्या कितनी हुई 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 हुआ इसका एंसर चीक है अब देखे ये तो आपका है concept अब हम ट्रिक से इसको कैसे बनाएंगे ट्रिक ठीक है जिसे 12 का पूछा गया है तो जिस भी संख्या का भाज़क की संख्या पूछी जाए उसका अबाज गुननखंड कर लेजएगा इसलिए 2 2, 6 का 12 2, 3 6 और होगा नहीं होगा कुछ तो इसका जो आभाज गुननखंड आएगा आपको तो 2 का S का गुना ठिरी आएगा तो इसका नियम याद रखेगा आसान नियम है देखे 2 और 3 है तो सबसे पहले इसमें जो नियम होता है इसके पावर में 2 है इसके पावर में नहीं है कुछ तो ऐक है तो सभी के पावर में एक-एक जोर करके आपस में गुना कर देना है और बेस को काट देना है जाद रखने के लिए याद रख सकते हैं कारवर में काट देना है पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुना करना है यह याद रखिएगा जो इसका नियम क्या होता है देखिए यहां पर नियम तो किलियर हो गया नियम तो हो गया अब इसमें सबसे पहले जो नियम बदाए गया उस नियम से चलते हैं नियम बेस को चाल देना है मражिशें बेस को कर दर्थे उसके बाद पावर में एक एक जोड़कर आपस में गुणा करना है ऑप आपस में गुनाकर दी है की टिंग एकूना एक तीन गुना एक तो तीन दुनी छे यानी छे अता हम देख पा रहे हैं कि अगर कॉंसेप्ट से अगर बनाते हैं तो भी 6 आता है और अगर ट्रिक से भी बनाते हैं तो भी 6 आता है अता यह सही है इसका मतलब तो अब चुग यह तो छोटा उधारन था तो छोटा उधारन बन जाएगा इस नियम से भी परंतों अगर यही पर बरा उधारण लेते हैं या बरा अगर कोशन आयगा आपके सामने तो consecutive बनाएंगे इस हो पाएगा नहीं न, इसलिए आपको यहाँपे trick बताए गया था तो देखते हैं बरा कोशन को लेते हैं और यह कैसे बनेगा जैसे कि बारा कोशन में 420 ले लीजिए, 420 के कुल भाजको की संख्या कितनी होगी, कितनी होगी, ठीक है, 420, तो सबसे पहले जो ट्रीक होता है, नियम पर अगर चलेंगे तो बहुत लॉंग हो जाएगा, ट्रीक से चलते हैं, ठीक है, सबसे पहले इसका ट्रीक जो होता है, इसका आभाज गुन अंखंड तोरा जाता है, ठीक है, तो 2, 2, 4, 2, 0, 2, 1, 2, 0, 2, 5, 10, ठीक है, आप देखें, 5, 1, 6, 3, पहले बता चुके ये, 3, 9, 3, 5, 15, आप देखें, 5, 5, 7, 35, आता इसका जो आभाज गुन अंखंड आया, कितना आ पावर 2, यानि 2 को है, 2 के पावर 2, गुना 3, गुना 5, गुना 7, सेम तो सेम नियम, नियम को देखते हैं, बेस को सबसे पहले देखें, इसमें नहीं है कुछ तो एक है, इसमें नहीं है कुछ तो एक है, सबसे पहले बेस को काड़ देना है, बेस को हम काड़ दी है, ठीक है उसके बाद पावर में एक एक जोर के पावर में दो है यहां पे तो दो पलस एक गुना इसके पावर में एक है तो एक पलस एक गुना इसके पावर में एक है तो एक पलस एक गुना फिर यह एक पलस एक ठीक है अब इसको करते हैं दो, एक, तीन, गुना, एक, दो, गुना, एक, दो, गुना, एक, एक, दो, ठीक है? अब देखियां, 3 दुनी 6, 6 दुनी 12, 12 दुनी 24, 24 यानि इसका भाजक होगा, यानि 24 को संख्या होगा, जिससे यह 420 कटेगा, समझ गए? अब चलते हैं, नेक्स्ट कोशन की तरफ, माल लेज़े कोशन आपको आ गया, 75 पे पावर, 8 के, कुल, भाजको, की, संख्या, कितनी होगे? कितनी होगे? ठीक है? अब देखें, चुगी यहां पे है, उससे थोड़ा अलग कोशन है, तो 75 पे पावर, 8, सबसे पहले जो दिया रहे गा अंदर में, उसका अब आज गुनन खंड़, 75, देखें, 75, तीन से कट रहा है, यानि ये पूरी संख्या कटेगा, तिन दुनी 6, तिन पच्चा, 15, पाचे, 25, तो इसका अभाज गुनन खंड़ आया, वह के दरा आया, 3 गुना 5 स्क्वेर, जैसा कि हमने यहां पे अभाज गुनन खंड़, इसका निकाल लिया, 3 गुना 5 का स्क्वेर, ये तो इसका है, यानि इसके पावर में कितना 8 है, सिम डिसम लिख द तो इसमें गुना होता है, फिर इसमें गुना होता है, तो 3 पे पावर, 8 होगा, गुना 8 दूनी 16, यानि 5 पे पावर, 16 हो जाएगा, ये हमने आगया, इसका अभाज गुन खंड के टैब से, यानि इस टैब से आ गया, तो अब नियम पे चलते है, नियम क्या कहता है, कि बे पावर में एक एक जोर के आपस में गुना किया जाता है, तो 8 पलस एक, गुना 16 पलस एक, ठीक है, 8 एक नौ गुना 16 एक, 17, 17 नमे कितना होता है, 113 पन, ठीक है, तो देखिए साथियो, इस टैप से भी कुश्चन पोछा जाता है, हमें उमेद है कि अब लोग को समझ में आ नेक्स्ट कुश्चन की तरफ, नेक्स्ट कुश्चन मान लेजा आपको, इस टैप से पूछ सकता है, कि 544 के वैसे भाजको की संख्या कितनी होगी, जो तीन से बढ़ा हो, अब देखिए सबसे पहले, 544 के वैसे भाजको की संख्या कितनी होगी, जो तीन से बढ़ा हो, तो सबसे पहले इसका अब आज गुनंकर तोड़ लेना है, 544, देखिए, दुमाहे मेंरे 425, दुमी छार, 26, दुए मेसे बढ़ा हो, दू खाटीशा का अथिना से बांध दू सबसे पहले इसका कूल भाजग निकालेंगे तो तो इसका जुनियम है सबसे पहले बेस को काड़ देना है और सभी के पावर में एक एक जोर के अपस में गुना करना है फाव एक फाव फलस वन गुना वन फलस वन ठीक है पाच एक छो आ एक एक दो यानि चो दो ने बारा देखे यहां पर यह एंसर नहीं हो जाएगा यह अगर एंसर हो तो यह गलत हो गया कोशन बोल रहा है तीन से बरा हो ठीक है तीन से बरा यह दो कुल भाजक हुआ तो कुल भाजक में तीन बला भी आता है तो सबसे पहले यह समझे कि तीन से पहले तीन तक यानि कितना भाजक होगा इसका तीन तक कितना होगा माल लिए एक से ही कटेगा यह तो परफेक्ट है एक से सभी संख्या कटता है, दो से भी कटेगा क्योंकि यहां पर सम है, दो से भी कटेगा, अब देखें, तीन से कटेगा, तीन से कटेगा या नहीं कटेगा, यह देखें, एक, सोरी, चार, चार, आठ, आठ, पांच, तेरा, तो यानि तेरा, तेरा तीन से नहीं कटता है, क् यह नियम है कि अंको का योग अगर तीन से कटेगा तो वह पुरी संख्या तीन से कटेगे परंतु यहां पर अंको का योग तेरा आ रहा है तेरा तीन से नहीं कट रहा है यानि तीन से या पुरी संख्या नहीं कटेगे अब जो भी आएगा तो यानि तीन से बरा ही आएगा इससे बरा ही आएगा, तो यानि इससे छोटा तक है एक और दो संख्या, दो गो है तो देखिया, कुल भाजग है बारा, बारा मेंसे अगर दो को घटा दिये तो दस जो आएगा हमारे पास, यह 3 से बरा ही संख्या नहोगा, तिन से बारा संख्या होगा ना तो आता हम कर सकते हैं कि तीन से बारी भाज़कों की संख्या जो होगी वह दस होगी ठीक है चलते हैं अगले कोश्चन के तरफ जो किस ट्राइब से पूछा जाएगा जिसे आप माल लीजे अगला कोश्चन आ गया चार सो सरे चालिस के कुल भाज़कों की संख्या लेख है ये थ्री कोश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए अगर बन जाए तो कॉमेंट में जरूर लेखिएगा